नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों, काफ़ी दुख के साथ सूचित करना पड़ रहा है कि हमारे पूर्व रक्षा मंत्री और गोवा के मुख्यमंत्री और महान शख्सियत में से एक Manohar Parrikar जी का भी हाल ही में निधन हो गया है। तो आज की क्लास में हम इनके बारे में, अर्थात इनके जीवन परिचय के बारे में डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ आप पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन समय मिलते रहें। फेसबुक और टेलीग्राम पर दोस्तों आप हमसे जुड़ जाएगा। हम यहाँ पर रोजाना महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करते रहते हैं और क्लास से जो नोट्स, पीडीएफ, अन्य तरह के वीडियोस आपको इंस्टा में मिल जाएंगे, आप यहाँ पर जाकर उसे परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अनअकैडमी पर स्टडी करते हैं तो अनअकैडमी प्लस के जितने भी कोर्सेज हैं, जैसे रेलवे के, बैंक के, एसएससी के, ये अब आप सब्सक्रिप्शन बेसिस पे मात्र 800 से 900 रुपये में यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। और अगर यहाँ पर आप AJAY.SAHU Referral Code enter करेंगे तो यहाँ पर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा। तो ये आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन था। शुरुआत करेंगे क्लास का। सबसे पहले हम इनके जन्म के बारे में देखेंगे, इनके एजुकेशन के बारे में देखेंगे, फिर देखेंगे कि इन्होंने राजनीति में कब कदम रखा, कैसे भाजपा से जुड़े, कैसे मुख्यमंत्री बने, कैसे रक्षा मंत्री बने, रक्षा मंत्री बनने के बाद क्या-क्या ठोस कदम इन्होंने भारत के लिए लिए। तो सारे चीज़ हम एक एक करके देखेंगे। आप प्लीज़ पूरा ध्यान से ज़रूर देखिएगा। इनका जन्म 13 दिसंबर नाइनटीन नाइन्टी, नाइनटीन फिफ्टी फाइव में, 1955 में गोवा के मापुसा गांव में हुआ। और ये जो मापुसा गांव है पणजी से करीब 13 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसकी, इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो कहाँ पर हुई? गोवा में हुई, लोयोला स्कूल में। और 12वीं तक की शिक्षा इन्होंने यहीं ग्रहण की। उसके बाद आगे इन्होंने आईआईटी मुंबई से मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की पढ़ाई पूरी की। तो ये आईआईटीएन थे और ये पहले आईआईटीएन थे जो मुख्यमंत्री बने थे, देश के पहले आईआईटीएन जो मुख्यमंत्री बने थे Manohar Parrikar जी, याद रखिएगा। Manohar Parrikar जो है बचपन से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की शाखा से बाल स्वयंसेवक की भूमिका में सक्रिय थे। राजनीति में बचपन से ही इनका मन था। 1988 में भाजपा में ये शामिल हुए, तो ये डेट याद रखिएगा, भाजपा में शामिल 1988 में हुए। पर्रिकर को 1994 में गोवा की पणजी सीट से विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए टिकट भी दे, दे दिया गया और यहाँ पे इन्होंने जीत भी हासिल की। देखिए 1988 में शामिल हुए और मौका कब मिला? 1994 में टिकट दिया गया इनको और इन्होंने जीत भी हासिल की और साथ ही विधानसभा में विपक्ष के नेता की भूमिका भी निभाई। आगे बढ़ते हैं। Manohar Parrikar 24 अक्टूबर 2000 को पहली बार मुख्यमंत्री बने थे। उनकी सरकार 24 फरवरी 2002 तक चली थी। तो पहली बार मुख्यमंत्री कब बने थे? 2002 में, और 2002 तक ही इनकी सरकार चली थी। उसके बाद दूसरी बार 2002 से 2005 तक, तीसरी बार मार्च 2012 से 8 नवंबर 2014 तक, फिर चौथी बार 2017 से अब तक उन्होंने गोवा के मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाल रखा था। तो इस तरह ये जो है चार बार मुख्यमंत्री बने रहे। तो ये पूछा जा सकता है कि कितने बार मुख्यमंत्री ये बने रहे? चार बार टोटल मुख्यमंत्री ये बने रहे। वे पहले आईआईटीएन थे जो किसी राज्य के मुख्यमंत्री बने, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है। पर्रिकर की छवि एकदम शालीन थे, ये एकदम शांत थे और बिल्कुल सहज और सरल स्वभाव के थे, ठीक है, बिल्कुल बेदाग नेता थे। और गोवा के मुख्यमंत्री होने के बावजूद भी पर्रिकर स्कूटर स्कूटर में आते थे, कोई घमंड नहीं था किसी चीज़ का, कोई ऐसा नहीं था कि हम सीएम है तो स्कूटर में क्यों आए, ठीक है, एकदम शालीन व्यक्ति थे ये। स्कूटर से विधानसभा जाया करते थे। उनकी सादगी ऐसी थी कि बड़े-बड़े सम्मेलनों में हवाई चप्पल और हाफ शर्ट में भी पहुंच जाया करते थे। तो इस चीज़ के लिए काफ़ी ये फेमस हुआ करते थे। आगे बढ़ते हैं। 2014 में हुए लोकसभा चुनाव में बीजेपी को बड़ी जीत मिली और पार्टी केंद्र में अपनी सरकार बनाने में कायम कामयाब हुई। और जब देश के रक्षा मंत्री को चुनने की बारी आई तो पहली पसंद पर्रिकर ही बने। सबका पहला पसंद यही था कि मनोहर पर्रिकर जी को ही रक्षा मंत्री बनाया जाए। तो उन्होंने देश का रक्षा मंत्री का दायित्व भी संभाला। और उसके बाद क्या हुआ, ये दोबारा गोवा के मुख्यमंत्री बनने के लिए चले गए और रक्षा मंत्री का कार्यभार फिर बाद में निर्मला सीतारमन के हाथों सौंपा गया, ठीक है। तो निर्मला सीतारमन से पहले रक्षा मंत्री कौन थे? मनोहर पर्रिकर जी। रक्षा मंत्री के तौर पर उनका कार्यकाल भी ऐतिहासिक रहा, काफ़ी अच्छे अच्छे काम किए, वो भी हम देखेंगे। उन्होंने सैनिकों की 40 साल पुरानी वन रैंक वन पेंशन की मांग को अमल किया और उन्होंने आतंकी हमले में जवानों की शहादत का बदला पाकिस्तान की सीमा में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक से आतंकियों को ढेर किया। तो जो सर्जिकल स्ट्राइक वन था वो इनके कार्यकाल के ही समय हुआ था, ठीक है। वहीं भारतीय सेना ने उग्रवादियों के खिलाफ म्यांमार सरहद पर एक सफल ऑपरेशन को भी अंजाम दिया और सबसे अहम लंबे वक्त से लटके राफेल लड़ाकू विमान के सौदे को मनोहर पर्रिकर की अगुवाई में ही हरी झंडी मिली थी। तो राफेल विमान जो अभी भी काफ़ी विवाद होता है इस पे, तो ये जो हुआ था मनोहर पर्रिकर के टाइम ही हुआ था, इन इसके सौदे के बाद जो हुआ था तो इनके कार्यकाल के दौरान ही हुआ था। आगे बढ़ते हैं, 2017 में गोवा में विधानसभा चुनाव के बाद विधायकों ने अपने राज्य के लिए पर्रिकर को मुख्यमंत्री बनाने का प्रस्ताव रखा, जिसके चलते वो राज्य के मुख्यमंत्री पद को संभालने गोवा वापस चले गए। विधायकों का यही था कि अगर मनोहर पर्रिकर आएंगे तभी हम उन्हें मुख्यमंत्री बनाएंगे, किसी और को हम समर्थन नहीं देंगे, इसलिए ये वापस चले गए और फिर रक्षा मंत्री का कार्यभार निर्मला सीतारमन को सौंप दिया गया। मनोहर पर्रिकर पिछले साल से एडवांस स्टेज के पैंक्रियाटिक कैंसर से जूझ रहे थे, जिसका इलाज करवाने वे अमेरिका भी गए थे। बीमार होने के बावजूद भी वो सक्रिय रहे और इस साल राज्य का बजट पेश किया। तो बजट पेश करने के लिए ये उस समय बीमार थे, फिर भी इन्होंने नाक में पाइप लगाकर ये आए थे और बजट पेश किया था, इनके द्वारा बजट पेश किया गया था। मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर तिरसठ साल के थे और रविवार शाम को इनका निधन हो गया। इनका पार्थिव शरीर जो है कला अकादमी लाया जाएगा, जहां चार बजे तक आम लोग उन्हें श्रद्धांजलि दे सकेंगे। कंपाल स्थित एसएजी मैदान में पाँच बजे पर्रिकर का अंतिम संस्कार किया जाएगा। तो इतनी सारी चीज़ें थी इनके जीवन परिचय के बारे में। आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। आज की क्लास में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।